And welcome welcome back to the channel. और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम Trading view को अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपने टेक्निकल एनालिसिस को बेटर बनाने के लिए, और उसी पे हम बार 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 प्रैक्टिस कर सकते हैं, पेपर ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, कैसे हम कर सकते हैं तो आज हम वो जानेंगे बहुत ही अच्छी तरह से। आज मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे हम यहाँ पे लिख लेते हैं Trading view. यहाँ पे देखिए Trading view आ गया है। जैसे ही इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो पहला लिंक आ रहा है इस पर हम क्लिक कर लेंगे। जैसे ही यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो अभी ये साइबर मंडे सेल चल रही है, तो इसको अभी हम इग्नोर करते हैं। यहाँ पे products, community, markets, news, brokers, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाती है। तो उसके बाद हम थोड़ा स्क्रॉल करते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये प्रोडक्ट्स यहाँ पे दिख रहा है, इस पे हम चार्ट प्लस जो है यहाँ पे हम चार्ट्स देखने के लिए इस पे क्लिक कर देंगे। आप अगर Trading view पे पहली बार लॉगिन करेंगे तो आपको वहाँ पे अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। बहुत ही सिंपल होता है। जहाँ पे हमने अभी क्लिक किया प्रोडक्ट्स में, वहीं पे आपको साइड में लॉगिन का ऑप्शन आएगा, पर उसके नीचे आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना है। बहुत ही सिंपल तरीका है। वैसे करने के बाद जब आप दोबारा Trading view को खोलेंगे उसके बाद आपको इस तरह का फ्रेमवर्क दिखाई देगा। तो यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कैसा क्या होता है, कहाँ से क्या यूज़ होता है। तो यहाँ देखिए B T C U S D T यानी बिटकॉइन का U S D T के पेयर पे ये चार्ट खुला हुआ है। यहाँ पे ये टाइम फ्रेम्स हैं, यानी पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, वन आवर। अगर यहाँ पे हमें इस तरह से किसी टाइम फ्रेम को ऐड करना है तो यहाँ पे हम उस पर यहाँ पे स्टार पे साइन क्लिक करेंगे तो यहाँ पे वो भी ऐड हो गया फोर्टी फाइव मिनट्स, ताकि टॉगल करने में आसानी हो। अगर हमें फाइव मिनट्स देखना है, forty five minutes, one hour कुछ भी देखना है तो ऐसे हम देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है कैंडल्स। तो ये हमारा मेनली यूज्ड कैंडल स्टिक पैटर्न है। अभी अगर हमें इसको किसी और फॉर्म में देखना है, फॉर एग्जांपल बार्स की फॉर्म में, तो इस तरह से दिखाई दे जाएगा। और यहाँ पे हेइकेन आशी है, ठीक है, इस फॉर्म में दिखाई देगा। तो यहाँ ये पॉपअप इसलिए आया था अभी क्योंकि ये ट्रायल वर्जन का Trading view है, ठीक है। और अगर आप प्रो ले लेंगे, इसको बाय करेंगे तो इस तरह का आपको पॉपअप नहीं आएगा। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। इस तरह का अगर हमें लाइन चार्ट देखना है तो हम ऐसे देख सकते हैं, ठीक है। वापस से कैंडल्स वाले पे चलते हैं। अभी क्या है, नेक्स्ट है हमारा इंडिकेटर्स। तो किसी भी इंडिकेटर को लगाने के लिए हमें इंडिकेटर्स पे यहाँ पे क्लिक करना होता है और यहाँ पे हम कोई भी इंडिकेटर को सर्च करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। फॉर एग्जांपल हम आरएसआई को सर्च करते हैं, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स को। तो यहाँ पे हम जैसे ही आरएसआई लिखेंगे तो यहाँ देखिए आरएसआई आ गया और यहाँ पे हम इसको जैसे ही क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे ये नीचे आप देख सकते हैं कि आरएसआई यहाँ पे लग गया है। और अगर किसी इंडिकेटर को आपको फेवरेट में ऐड करना है तो यहाँ पे जैसे ही हॉवर करेंगे माउस को तो लेफ़्ट साइड पे ये स्टार का साइन दिखाई देगा। यहाँ पे जैसे ही क्लिक कर देंगे तो आपका ये फेवरेट्स में ऐड हो जाएगा और यहीं से रिमूव फ्रॉम फेवरेट्स भी हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ये सारे आपके फेवरेट इंडिकेटर्स जो हैं वो आपको फेवरेट्स में यहाँ पे शो हो जाएंगे। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट पे और देखते हैं कि हमें आगे क्या इंपॉर्टेंट देखने के लिए है। यहाँ पे अलर्ट, अगर हमें चाहिए कि किसी भी करेंसी का प्राइस किसी पर्टिकुलर प्राइस पे पहुँचने पर हमें एक अलर्ट आए, Trading view से मैसेज आए, तो हम यहाँ से वो सेट कर सकते हैं, ठीक है। और इसका शॉर्टकट है ऑल्ट ए। अभी यहाँ पे इसको मैंने क्लिक किया था तो यहाँ से हम देखिए बहुत सिंपल है, ओनली वंस टाइम, हम डेट, हम सब कुछ सेट कर सकते हैं कि हमें मेल चाहिए या पॉपअप चाहिए या क्या चाहिए अगर प्राइस उस पॉइंट पे पहुँच जाए तो। उसके बाद ये रिप्ले के लिए है, ये वो है जो लोग प्रैक्टिस करते हैं और उनको ये फॉर एग्जांपल लेट्स से ये सारा पोर्शन हाइड करना है और उन्हें यहाँ से प्रिडिक्ट करना है कि अगली कैंडल क्या होगी, तो वो यहाँ से एक एक बार इस पर क्लिक करते जाएंगे तो एक एक कैंडल रिवील होती जाएगी और पता चलता जाएगा कि हमारा प्रेडिक्शन सही था या गलत। उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये है अंडू के लिए। कोई चीज़ हमने मान लीजिए यहाँ पे कुछ भी कर दिया है और उसको अंडू करना है, यानी कि वापस से वही करना है जैसा पहले था, तो यहाँ से हम अंडू कर सकते हैं, ठीक है। और ये कुछ फेवरेट चीज़ें, इसको भी आप इग्नोर कर सकते हैं, ये मैंने अपने लिए यहाँ पे सेव कर रखा है। और अब यहाँ पे देखिए ये जो है, ये सब जो ये नीचे हमें टाइम दिख रहा है ये है एक्स एक्सिस और ये होता है वाई एक्सिस। तो एक्स एक्सिस पे हमें यहाँ पे दिखता है टाइम और वाई एक्सिस पे दिखता है प्राइस। अभी ये इंडिकेटर जो है आर एस आई हमने ऐड किया था इसको हटा देते हैं, ठीक है। और यहाँ हमने इस तरह से हमारा पूरा चार्ट विजिबल हो रहा है। अब यहाँ पे हम राइट साइड में अगर इसको थोड़ा सा ड्रैग करें तो यहाँ पे हमने जो जो करेंसी या फिर जो भी हमने इसको ओपन किया है, तो अभी तक हमने जो जो करेंसीज यहाँ पे देखी हैं वो यहाँ पे हमें दिख जाएंगी, राइट। अगर आपको कोई नौ और करेंसी देखनी है तो यहाँ प्लस का आइकन है, यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे करेंसीज ही नहीं बल्कि स्टॉक्स, फॉरेक्स, क्रिप्टो सब कुछ अवेलेबल होता है। तो यहाँ पे आप देखिए ऑल पे रखेंगे तो हमें सब कुछ दिख जाएगा, जैसे बैंक निफ्टी दिख रहा है, बिटकॉइन भी दिख रहा है, ठीक है, बाकी करेंसीज भी दिख रही हैं। यहाँ पे स्टॉक्स आएगा, यहाँ पे फ्यूचर्स आएंगे, यहाँ पे क्रिप्टो आएंगे, ठीक है, लाइक दैट. अब इसको हम बंद कर देते हैं, यहाँ पे वो ऐड होता जाएगा। हमें जो भी इसको खोलना है हम यहाँ से क्लिक करके उस पर्टिकुलर करेंसी को खोल सकते हैं। अभी हम बिटकॉइन का चार्ट ही खोले रखते हैं क्योंकि bitcoin is the king of crypto currency. अब यहाँ पे हम लेफ्ट साइड देख लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। यहाँ पे देखिए अगर हम इस पे क्लिक करते हैं पहले वाले पे तो यहाँ पे ये क्रॉस है, यानी कि हम जब भी यहाँ पे यूज़ करेंगे माउस को तो इस तरह से आएगा। उसके बाद अगर हम यहाँ पे डॉट पे कर देते हैं तो यहाँ पे ये डॉट बन के आएगा।
ये देखिए, ठीक है। अभी हम यहाँ पे अगर एरो कर देते हैं तो ये एरो बन के आएगा, इस तरह से ये बन के आएगा। तो अभी इसको जो डिफ़ॉल्ट है वही रख देते हैं। ये है, यहाँ पे अगर हम दिखाएं तो ये देखिए यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन के लिए है। अब इस ट्रेंड लाइन को मैंने यहाँ फेवरेट्स में ऐड कर रखा है, इसलिए ये यहाँ पे यहाँ पे ऐड हो गई है। हॉरिजॉन्टल लाइन को भी मैंने फेवरेट्स में ऐड कर रखा है तो वो यहाँ पे शो कर रहा है। तो जैसे जैसे हम जो जो फेवरेट में ऐड करेंगे वो हमारी कन्वीनियंस के लिए यहाँ पे Trading view डाल देता है, ताकि हमें बार बार ढूंढना ना पड़े। अब यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के लिए, तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे ट्रेंड लाइन पे, तो देखिए यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ कर दी, ठीक है। इस तरह से हम ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। अभी आगे देख लेते हैं, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन है, जैसे कि हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लगाते हैं, जो कि हम आगे आने वाले वीडियोस में सीखेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ सपोर्ट लग जाएगा, यहाँ पे रेजिस्टेंस लग जाएगा, ठीक है। और यहाँ से हम उसका कलर चेंज कर सकते हैं। लेट से सपोर्ट को हमें ग्रीन कलर करना है, रेजिस्टेंस को रेड कलर करना है, तो यहाँ से हम उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ से हम उसकी विड्थ चेंज कर सकते हैं, जैसे हमें मोटी लाइन चाहिए तो यहाँ से हो जाएगी, ठीक है। और कोई भी सेटिंग है वो यहाँ से, उसके बाद हम उसको डिलीट कर सकते हैं यहाँ से। ये बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे तो जैसे कि फिबोनाची रिट्रेसमेंट का अगर हमें यूज़ करना है तो हम यहाँ से जैसे ही ड्रैग किया हम यहाँ लगा देते हैं। ये भी एक तरह से हमें हेल्प करता है प्राइस की प्रेडिक्शन करने में कि प्राइस कहाँ तक जा सकता है, ठीक है। ये इसके बारे में हम देखते हैं, बाद में डिटेल में बात करेंगे। उसके बाद यहाँ से अभी मैं आपको Trading view समझा रहा हूँ, ठीक है, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अभी के लिए। उसके बाद आगे देख लेते हैं, यहाँ पे ये देखिए ब्रश अगर हमें यूज़ करना है, कुछ ड्रॉ करना है चार्ट पे, तो हम ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर हमें सर्कल ड्रॉ करना है तो हम यहाँ पे सर्कल ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। सारी चीज़ें अगर मैं कवर ऐसे करने लगा तो ये वीडियो दो घंटे की हो जाएगी, तो इसलिए आपको बहुत ही ईजी है समझना। जब हम यूज़ करेंगे आप तो इसको बहुत ही सिंपल तरीके से समझ सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ टेक्स्ट है तो यहाँ पे हम जैसे ही कुछ लिखना चाहेंगे तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए जैसे कि यहाँ पे इसको मान लीजिए टेक्स्ट ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर टेक्स्ट लगते हैं तो यहाँ पे हम नितिन अगर लिखते हैं तो यहाँ देखिए नितिन लिखा आ रहा है। इस तरह से हम यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखें नेक्स्ट को देखें तो ये पैटर्न्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे हेड एंड शोल्डर पैटर्न कहीं पे बन रहा है तो ये अभी पैटर्न अगर आपको नहीं पता है तो कोई बात नहीं, बट ये देखिए यहाँ पे कैसे इसको हम ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ से यू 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 ऐसे करके हम head and shoulder pattern draw कर सकते हैं। ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, इसको हम इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको यूसेज बता रहा हूँ। अब देखिए कई बार क्या होता है, एक बार मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ ताकि और अच्छे से समझ पाएँ। अब इसको क्लीन करने का भी तरीका मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ। जैसे आपने मान लीजिए बहुत सारी ड्राइंग कर ली है, बहुत सारे इंडिकेटर्स वगैरह लगा दिए हैं, ठीक है, सपोर्ट रेजिस्टेंस लगा दिए हैं। अब ये सारा अगर आप एक एक करके क्लीन करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा और बहुत एफर्ट्स भी लगेंगे। तो उस सबको क्लीन करने के लिए एक ही बारे में, तो यहाँ देखिए ये डिलीट का साइन बना है, इस पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिमूव नाइन ड्राइंग्स हम जैसे ही करेंगे सारा कुछ एक बारी में रिमूव हो गया। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट देखते हैं कि हम जब भी लॉन्ग पोजीशन बाय करते हैं, शॉर्ट पोजीशन बाय करते हैं और हमें वहाँ पे स्टॉप लॉस अपना डिटरमिन करना होता है और टेक प्रॉफिट डिटरमिन करना होता है, तो उसके लिए हमें एक हेल्प प्रोवाइड की जा रही है यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन करके Trading view के थ्रू। ठीक है, तो अगर जैसे मान लीजिए हमें यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड लेना है, यहाँ पे हमें लगा कि प्राइस ऊपर जाना है और हमें अपना एक रिस्क रिवॉर्ड रेशो सेट करना है, तो उसके लिए हम जैसे ही यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी क्लिक करेंगे वहाँ पे जाके हमारा ये सेट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशो वन आ रहा है। अब जैसे कि हमें मान लीजिए रिस्क रिवॉर्ड रेशो वन पॉइंट फाइव चाहिए, तो हम इसको अपना सिलेक्ट करके यहाँ पे टारगेट ले सकते हैं वन पॉइंट फाइव वन। यहाँ पे हमारा, यहाँ पे हम टेक प्रॉफिट कर सकते हैं, स्टॉप लॉस को बढ़ाना है घटाना है हम यहाँ से कर सकते हैं, टेक प्रॉफिट को बढ़ाना है या घटाना है वो हम यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह से शॉर्ट पोजीशन में हम ले सकते हैं, यानी कि वो इसका उल्टा हो जाएगा, रेड कलर ऊपर आ जाएगा, ग्रीन कलर नीचे आ जाएगा, क्योंकि शॉर्ट पोजीशन है, राइट। तो यहाँ से हम सेम तरीके से अपना टेक प्रॉफिट और स्टॉप लॉस को बड़ा और कम कर सकते हैं। अब उसके नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे देखिए ये सारे आइकन्स हैं। फॉर एग्जांपल हमें ये वाला आइकन यूज़ करना है तो हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं लाइक दैट, ओके। और बहुत सारे इस तरह के आइकन्स हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर हम कभी, हमें कभी लगता है कि हम कितना परसेंट प्रॉफिट अगर हम कैलकुलेट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर बाय किया होता और यहाँ पे सेल किया होता तो हमें ओवरऑल कितना परसेंट प्रॉफिट मिलता, तो वो हम यहाँ से मेजर कर सकते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे जहाँ से हमें मेजर करना है वहाँ पे क्लिक करेंगे और ऊपर तक जहाँ तक हमें मेजर करना है वहाँ पे क्लिक करके वापस से जब एक दोबारा जब क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए एट परसेंट का प्रॉफिट होता और थर्टी वन बार्स यूज़ हुई है वन आवर के चार्ट पे, और ये टोटल है वन डे सेवन आवर्स, और यहाँ पे वॉल्यूम भी मेंशन कर दिया। तो ये काफ़ी हेल्पफुल टूल है। और यहाँ पे देखिए ये हमारा है जूम करने का ऑप्शन, यानी कि देखिए अगर यहाँ पे हम करेंगे तो ये जूम हो रहा है। ठीक है, इसको अंडू कर देते हैं एक बार ताकि चार्ट हमारा वापस से आ जाए। और फिर से इसको अंडू कर देते हैं, ओके। अब देखिए कई बार क्या होता है, ये चीज़ काफ़ी लोगों को पता नहीं है। जैसे मान लीजिए मैंने इसको प्लस पे क्लिक कर दिया, ठीक है, अब मैंने इसको यहाँ पे क्लिक कर दिया तो अब ये जूम हो गया। अब क्या है, मैं इसको अंडू कर दिया, पर इसको हटाने के लिए मुझे वापस इस पर क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही मैं राइट क्लिक करूँगा तो ये हट जाएगा, सिलेक्टेड। और ये सिर्फ इसके लिए नहीं, बाकी हर चीज़ के लिए। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे ये लिया, ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइन लिया, अब मैं यहाँ पे क्लिक किया। अब इसको हटाने के लिए मुझे माउस को यहाँ पे ला के वापस क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहीं पे हूँ, यहाँ मैंने ये लाइन लगाई, ठीक है। अब मैं जैसे ही राइट क्लिक कर दूँगा तो आप ये देखेंगे ये जो ब्लू लाइन, ये जो ब्लू सिलेक्टेड है, ये हट जाएगा। तो ये जैसे ही मैं राइट क्लिक किया, वो देखो वो हट गया और अब मेरा यहाँ पे ये चार्ट को मैं अपना ईजीली यूज़ कर सकता हूँ। अब आगे चलते हैं, बाकी ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट इतनी है नहीं, हालांकि यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट है थोड़ी सी, वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए आपने बहुत सारी ड्राइंग कर ली है और वो आपको नहीं दिखानी है किसी को, या फिर आपको वो डिस्टर्ब कर रही है और आपको थोड़ी देर के लिए उन ड्राइंग्स को हटाना है, उसके बाद वापस से यूज़ करना है। तो यहाँ पे हम ये जो आई का ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे तो देखिए हट गई है हमारे इंडिकेटर्स। अब इसको वापस से क्लिक करेंगे तो वापस सारे इंडिकेटर्स यहाँ पे आके लग जाएंगे। अब एक लास्ट चीज़ है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मैंने कुछ यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन वगैरह है इनको मैंने फेवरेट्स में ऐड कर रखा था, बट ये अगर मान लीजिए बहुत सारे हो गए हैं और मुझे इनको थोड़ी देर के लिए हाइड करना है तो सिमिलरली मैं इसको यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे जैसे ये फेवरेट्स है इसको मैं जैसे ही हटाऊँगा तो ये हट जाएगा और जैसे ही वापस लगाऊंगा तो ये आ जाएगा। तो जैसे ही हटाया हट गया और वैसे ही लगाया ये हमारा यहाँ पे वापस आ गया। तो I hope आपको Trading view अब समझ में आ गया होगा पूरा कि किस तरह से इसका यूज़ होता है। काफ़ी सारी चीज़ें आपको हो सकता है नहीं पता हो या हो सकता है थोड़ी बहुत पता हो और नहीं पता चली हो। तो अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर में। Till then bye bye.